बजट वाले लोगों के लिए वो वाले प्रोसेसर्स मस्त प्राइस पे मिलने स्टार्ट हो जाएँगे। तो ये जो ग्राफ आप ब्लू ब्लू देख रहे हो ना, इतने हाई हाई, वो एकदम चिपकू चिपकू हो जाएँगे जैसे शुरू में। This is the main trick of Intel.
अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है।
So in my opinion 14500 is the best value for money processor. GPU RTX 4090 को सबसे कम बॉटलनेक जो कर रहा होगा इन डिफरेंट डिफरेंट गेम्स, उस सीपीयू की गेमिंग परफॉर्मेंस ज्यादा तगड़ी होती है कि इंटेल अगले जनरेशन में फिफ्टींथ जनरेशन में सॉकेट बदल लेने वाला है। सो Intel ने लॉन्च कर दिए हैं 14 जेन के Non-K and laptop series processors in CES 2024। इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं इन्हीं के स्पेसिफिकेशन, क्या परफॉर्मेंस जंप रहने वाला है और क्या वर्थ इट है ट्वेल्थ या इवन थर्टीन जनरेशन से 14 जनरेशन पे जंप करना, आपको कौन सा प्लेटफॉर्म लेना चाहिए AMD के इंटेल एंड AMD के मुकाबले कितना परफॉर्मेंस जंप है, उन सब का कंपैरिजन, सब कुछ ए टू जेड इस वीडियो में मिल जाएगा। एंड कुछ स्पेशल चीजें जो आपको इस चैनल पे देखने को मिलती है, किस तरीके से आपको सीपीयू चूज करना चाहिए वो भी बताएँगे इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले आपने अगर Nvidia and AMD का CES का वीडियो नहीं देखा है तो जरूर देख लेना, अगर सुपर सीरीज AMD के 8000 सीरीज APUs के बारे में जानना चाहते हो तो। Now let's roll the intro. अब इन Non-K प्रोसेसर्स को कंपेयर करने से पहले आपको ये पता होना ज़रूरी है कि के सीरीज़ के जो प्रोसेसर्स लॉन्च किए थे इंटेल ने इन अक्टूबर 2023, उसमें कितनी परफॉर्मेंस जंप थी, तभी हम लोग उसको Non-K प्रोसेसर्स से एंड AMD काउंटर पार्ट से कंपेयर कर पाएंगे। बट उससे पहले बहुत सारे लोगों को ये पता ही नहीं होता है कि इंटेल के प्रोसेसर्स में K, F, K F, U, H X इन सब का मीनिंग क्या होता है। तो शॉर्ट में मैं आपको बता देता हूँ, किसी भी इंटेल के प्रोसेसर के लास्ट में अगर के लगा रहता है तो उसका मतलब होता है कि वो प्रोसेसर ओवरक्लॉकेबल है। F लगा होता है इसका मतलब उसके अंदर इंटीग्रेटेड iGPU नहीं है, आपको डेडिकेटेड graphics card लगाना पड़ेगा to get the display in the BIOS. अगर के F दोनों लगा रहता है इसका मतलब है कि प्रोसेसर ओवरक्लॉकेबल है बट उसमें इंटीग्रेटेड iGPU नहीं आता है। ये तो हो गई डेस्कटॉप प्रोसेसर्स की बात। जो लैपटॉप में मोबाइल प्रोसेसर्स आते हैं उसमें तीन कैटेगरीज होती है इंटेल की मेनली। पहला इंटेल के HX सीरीज वाले प्रोसेसर्स जिसमें सबसे हाई परफॉर्मेंस आपको मिलता है एकदम। फिर आते हैं H सीरीज के प्रोसेसर जो मीडियम टाइप के होते हैं, और फिर आते हैं U सीरीज के प्रोसेसर जिनकी TDP सबसे कम होती है और बैटरी लाइफ सबसे ज्यादा होती है, एंड ये थिन एंड लाइट कैटेगरी में भी होते हैं। अगर आपको डिटेल में इंटेल के नेमिंग स्कीम के बारे में वीडियो चाहिए तो कमेंट्स पे कमेंट कर देना। नाउ अब हम लोग बात करते हैं इंटेल ने जो 14 जेन के के सीरीज प्रोसेसर्स लॉन्च किए थे उनकी स्पेसिफिकेशन एंड परफॉर्मेंस, तभी हम लोग उसको Non-K से कंपेयर कर पाएंगे। सो इन 14 जेन के सीरीज के छह प्रोसेसर्स लॉन्च किए थे इंटेल ने, I nine fourteen nine hundred K, I seven fourteen seven hundred K, I five fourteen six hundred K and their F variants also. अब इंटेल में आप जानते हो कि ट्वेल्थ जनरेशन से उन्होंने पी और ई कोर्स देना शुरू कर दिया है। पी परफॉर्मेंस कोर्स होते हैं और E efficiency course. Performance course ही सबसे ज्यादा परफॉर्मेंस देते हैं और इफिशियंसी कोर्स को आप कंपेयर कर सकते हो इंटेल के टेंथ जनरेशन के जो कोर्स की पावर थी उसी के बराबर आप मान सकते हो। एंड जो इंटेल के परफॉर्मेंस कोर्स हैं उसी में हाइपर थ्रेडिंग होती है, मतलब एक कोर में दो थ्रेड्स होते हैं, बाकी इफिशियंसी कोर्स में सिंगल कोर सिंगल थ्रेड। तो इसी के हिसाब से आप यहाँ पे अलग अलग CPUs के पी एंड ई कोर्स देख सकते हो विद their respective threads. मतलब फॉर एग्जाम्पल 14900K में आठ परफॉर्मेंस कोर्स हैं तो उसका डबल थ्रेड्स होगा, मतलब 16 थ्रेड्स एंड 16 इफिशियंसी कोर्स हैं, मतलब 16 थ्रेड्स और, तो 16 प्लस 16 32 थ्रेड्स हो गए, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है। इस तरीके से आप बाकी प्रोसेसर्स का भी जान सकते हो। एंड फिर other specification like cache memory L one L two and maximum boost frequency of the performance cores six gigahertz है आउट ऑफ द बॉक्स 14900K में। अब इसको इंटेल बहुत ही अच्छे तरीके से मार्केटिंग के लिए इस्तेमाल करता है, बताता हूँ कैसे। बाकी जैसे जैसे आप आई सेवन आई फाइव पे नीचे नीचे जाते जाओगे, परफॉर्मेंस स्कोर का जो पीक वैल्यू है बाय डिफॉल्ट वो कम होते रहेगा। अब इस चीज को याद रखना क्योंकि आगे कंपैरिजन करते टाइम ये काम देगा। एंड इफिशियंसी कोर्स की फ्रीक्वेंसी आप देख ही सकते हो टेंथ इलेवन जेन के सीपीयू कोर्स के बराबर है। एंड then आप देख सकते हो कि प्रोसेसर ग्राफिक्स में जिस मॉडल नंबर के आगे F नहीं लगा हुआ है उसमें इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स है। बाकी 12, 13, 14 जेन तीनों DDR5 as well as DDR4 RAM को सपोर्ट करते हैं। लेकिन I don't think कि 13400F से महंगा प्रोसेसर अगर कोई लेता होगा तो वो उसमें DDR4 RAM लगाता होगा, क्योंकि जैसे ही आप हाई एंड पे चले जाते हो तो वहां पे DDR5 RAM लगाओगे तभी आप इंटेल के प्रोसेसर्स का ट्रू पोटेंशियल निकाल पाओगे। DDR4 अगर लगाओगे तो फिर वही बात हो गई कि एक्सेलरेटर तो पूरा दे रहे हैं लेकिन गियर फर्स्ट लगा के रखा है।
समझ रहे हो?
बाकी उसके बाद आप डॉलर्स में प्राइसिंग देख सकते हो। अब इसको आप कन्वर्ट कर सकते हो, 83 से मल्टीप्लाई करना है, जैसे मैंने पिछले दोनों वीडियोस में बताया कि one dollar is equal to 83 rupees approximately, and plus उसमें जीएसटी ऐड करोगे 18% जो फाइनल वैल्यू आती है उसके साथ, तब आपके पास प्राइसिंग आ जाएगी। But this is estimated pricing. Real pricing जानने के लिए आपको वेदांत कंप्यूटर या एमडी कंप्यूटर्स पे जाना पड़ेगा, उस पर आप मॉडल नंबर टाइप करो, अपने आप प्राइसिंग आ जाएगी। And MD computers and Vedant computers पे रिलेवेंट प्राइसिंग रहती है, जितनी होती है उतनी ही दिखती है मोस्टली। अगर आप चाहते हो कि मैं इस बात पे वीडियो बनाऊं कि प्रोसेसर की या graphics card किसी भी पीसी कंपोनेंट की रीजनेबल प्राइस क्या चल रही है जब आप खरीदने वाले हो, कैसे पता लगाएं कि आपसे कोई ज्यादा चार्ज कर रहा है कि नहीं, तो वो भी कमेंट कर देना, उस पर भी वीडियो बना देंगे। अगेन मेरा मोटो कोई 5-10 मिनट की वीडियो बनाना नहीं है, मेरा मोटो है कि पूरा आपको फुल इंफॉर्मेशन देना एंड कैसे मैं सोचता हूँ किसी भी चीज को कंपेयर करता हूँ लेने से पहले, उस तरीके की सोच आप में डेवलप करना। इसीलिए वीडियो हो सकता है 20-25 मिनट का बन जाए, लेकिन देख लोगे तो नॉलेज हो जाएगा। I am sure आप में से बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता होगा कि काश कोई बताने वाला होता, तो वही बताने वाला मैं हूँ।
अच्छा।
एंड अगर आप ये सब झमेला लेना ही नहीं चाहते, आप चाहते हो कि भाई कोई मेरे को ऐसा मिल जाए कि बस वो पीसी बिल्ड अच्छे से अच्छा कर दे प्राइस रेंज के अंदर, सारी चीज़ों को देखते हुए, जिसमें कॉमन आदमी जब नेहरू प्लेस जाता है तो वो ठगा के आ जाता है।
इसलिए आपको बताना चाहता हूं कि बहुत जल्दी हमारा ऑनलाइन स्टोर खुलने वाला है, जहां पे आप 100% ट्रांसपेरेंसी के साथ इसी तरीके से एक एक कंपोनेंट के ऊपर वॉइस या वीडियो कॉल करके ऑर्डर दे सकते हो एंड लाइव अपना पीसी बिल्ड बनते हुए देख सकते हो, क्योंकि हमारा मेन फोकस रहेगा ऑन कस्टमर सेटिस्फैक्शन। जैसे ही online PC build store open होता है मैं आपको जानकारी दे दूंगा। एज अ स्टार्टअप मुझे भी आपके सपोर्ट की जरूरत है। एंड then Intel ने बताया था कि हमारा processor out of the box six gigahertz पे बूस्ट क्लॉक आता है एंड 23% बेटर परफॉर्मेंस है then 13 जनरेशन एंड 54% फास्टर है then 13 जनरेशन। अब ये बड़ी-बड़ी बोलने की बातें हैं, असल में ये लोग ऐसा कैसे बोल पा रहे हैं उसके पीछे का लॉजिक समझो।
अच्छी तरह सुनिए, धमाका है ये।
तो इन्होंने गेमिंग परफॉर्मेंस दिखाया जो कि ऑब्वियसली बढ़ा चढ़ा के ही होता है। अब मैं ये भी बताऊंगा कि असली गेमिंग परफॉर्मेंस कैसे कंपेयर करें। I nine forty nine hundred K versus seventy nine fifty X three D को कंपेयर किया गया है, मतलब बेस्ट गेमिंग प्रोसेसर्स के बीच में ये फाइट। यहाँ पे इंटेल दिखाता है कि उसका processor up to 23% fast है, लेकिन सिर्फ मेट्रो एक्सोडस में आप नीचे जूम करके देखोगे सिर्फ उसी में 23% आ रही है एंड स्टारफील्ड उसी को वो इस चार्ट में बोल रहा है 23% फास्टर।
अच्छा।
बाकी में आप देख सकते हो किसी किसी गेम में वो AMD से पीछे भी हो रहा है। तो यहाँ पे आप एवरेज लोगे ना तो ये निकल के आएगा कि इंटेल एकदम बराबर है 14 जनरेशन में भी 7950X 3D के मुकाबले। अब मार्केटिंग स्ट्रेटेजी ये रहती है ना, इंटेल AMD किसी भी ब्रांड खुद को सुपीरियर दिखाने की, कि एक तो पहली बात जब आप टेस्ट करने जाते हो कि प्रोसेसर कितना कैपेबल है इन गेमिंग, तब आप गेम को 1080p resolution पे चलाते हो और जितना कम से कम ग्राफिक्स हो सकता है उतना कम से कम ग्राफिक्स रखते हो। जैसे यहाँ पे अल्ट्रा नहीं रखा गया है, हाई रखा गया है एंड रे ट्रेसिंग भी ऑफ है। अब ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि जीपीयू पे ज्यादा लोड ना पड़े। जैसे ही हम लोग रिजोल्यूशन बढ़ाते हैं, सेटिंग्स बढ़ाते हैं, graphics card पे ज्यादा लोड पड़ता है, क्योंकि ग्राफिकल पावर ज्यादा डिमांड करेगा ना फिर गेम रिजोल्यूशन और ग्राफिक सेटिंग बढ़ाने पे। सीपीयू पे तब लोड पड़ता है जब आप रिजोल्यूशन कम कर दो एंड सेटिंग्स को लो कर दो। एंड ऑब्वियसली इसके साथ इंटेल ने 4090 लगाया होगा टू कंपेयर। तो जब आप ऐसा करते हो, रिजोल्यूशन एकदम कर दिया, सेटिंग्स हाई कर दी एंड आपने 4090 लगा दिया, तब फिर एफपीएस आपके 300, 400, 500 निकल रहे होंगे। तब पता चलता है कि कौन सा सीपीयू कितना ताकतवर है जिसके एफपीएस उस केस में ज्यादा निकलेंगे। एक तरीके से सीपीयू कब बॉटलनेक हो जाए with the most powerful GPU, ये देखा जाता है। तो उस केस में सबसे ज्यादा एफपीएस जो निकाल रहा होगा जीपीयू आरटीएक्स 4090 को सबसे कम बॉटलनेक जो कर रहा होगा इन डिफरेंट डिफरेंट गेम्स, उस सीपीयू की गेमिंग परफॉर्मेंस ज्यादा तगड़ी होती है। एंड ये सिंगल कोर परफॉर्मेंस पे ज्यादा डिपेंड करता है than multi core performance. And single core performance Intel की ज्यादा है इन 14900K and 14700K than AMD counterpart. But जैसे ही आप 14600 के 14500 एंड 13 जनरेशन का 13600, 13500, 13400 पे आ जाते हो, इंटेल अपनी बूस्ट फ्रीक्वेंसी को इतना लो कर देता है ऑलमोस्ट 5 गीगाहर्ट्ज के आसपास कि फिर AMD के काउंटर पार्ट की सिंगल कोर परफॉर्मेंस जो है वो ज़्यादा बढ़ जाती है। तो उस केस में AMD जीतने लगता है सिंगल कोर परफॉर्मेंस में। I hope आप समझे होंगे इतने कॉम्प्लेक्स चीज को, बट अगर नहीं समझे तो कोई बात नहीं, जो मैंने पहले बोला वही याद रखना कि गेमिंग परफॉर्मेंस में एवरेज निकालें तो दोनों प्रोसेसर नेक टू नेक हैं, ज्यादा डिफरेंस है नहीं। एंड नेक्स्ट इन्होंने फ्रेम कंसिस्टेंसी दिखाई है जो 1% एंड 0.1% लोज होते हैं, जो भी बेसिकली स्टटरिंग आती है बीच में गेम्स के while loading and even while running, तो उसमें इंटेल की 14 जेन ज्यादा बेटर परफॉर्म करती है। बट इस चार्ट पे उतना विश्वास करने की जरूरत है नहीं। अगर आपने कोई प्रोसेसर लेने का मन बना लिया है एंड चाहते हो कि कंपेयर कर लूं, कैसे कंपेयर करूं मैं उसका गेमिंग परफॉर्मेंस, तो इस चार्ट को देख के कभी कंपेयर मत करना, ये मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज वाले चार्ट्स हैं। सपोज आप कंफ्यूज हो 14900K एंड 7950X 3D के बीच में कि कौन सा बेटर गेमिंग परफॉर्मेंस देगा, तो पहली बात तो जो 3D वाले प्रोसेसर्स होते हैं AMD के, वो गेमिंग में ज्यादा अच्छा परफॉर्म करते हैं due to 3D V cache technology. But फिर भी अगर आपको डाउट हो रहा है तो यूट्यूब पे बस टाइप करना है 14900K versus 7950X 3D gaming performance test, बहुत सारे वीडियो आ जाएंगे एंड उसमें आप डिफरेंट रिजोल्यूशन पे, डिफरेंट सेटिंग्स पे डिफरेंट डिफरेंट गेम्स चेक कर सकते हो, frame rate 1% lows, frame time and 0.1% lows. अब उसको भी कैसे देखना है उस पर अगर वीडियो चाहिए तो कमेंट कर देना, क्योंकि सारी चीजें मैं एक वीडियो में कवर नहीं कर सकता कि ग्राफ्स को कैसे देखा जाता है जीपीयू सीपीयू कंपैरिजन में। अब अनफॉर्चुनेटली मैं ज्यादा देर तक किसी और चैनल का यहाँ पे कंपैरिजन लगा नहीं सकता, नहीं तो शायद कॉपीराइट स्ट्राइक आ जाए, बट फिर भी मैं ट्राई करूंगा आपको समझाने का। अब यहाँ पे इन्होंने कंपेयर किया है 14900K को 7900X 3D, 7950X, 7800X 3D के साथ, तो दे आर प्रिटी सिमिलर। हाँ, एक में बस स्टारफील्ड में 23% का एडवांटेज है, उसी को ये मार्केटिंग कर रहे हैं, मतलब गेमिंग परफॉर्मेंस में प्रिटी नेक एंड नेक। अब बात कर लेते हैं कि ट्वेल्थ जनरेशन, थर्टीन जनरेशन एंड फोर्टीन जनरेशन में कितना परफॉर्मेंस जंप देखने को मिला है। 14700K, 13700K एंड 12700K के बीच में कंपैरिजन दिखाया है। ऑब्वियसली ट्वेल्थ जनरेशन से थर्टींथ जनरेशन में ज्यादा परफॉर्मेंस जंप था एंड फोर्टीन जनरेशन बस नाम का इन्होंने निकाल दिया है। 3 से 4%, मैक्सिमम 5% का डिफरेंस है in generational performance and IPC games. अब यहाँ पे इंटेल की थोड़ी चालबाजी मैं आपको बताता हूँ कि इन्होंने आई सेवन फोर्टीन सेवन हंड्रेड के को ही क्यों चूज किया इस ग्राफ को दिखाने के लिए,
<laughs> Yeah, boy.
क्योंकि सिर्फ आई सेवन फोर्टीन सेवन हंड्रेड के में ही इंटेल ने 4 इफिशियंसी कोर्स बढ़ाए हैं देन थर्टीन सेवन हंड्रेड के। थर्टीन सेवन हंड्रेड के में 8 इफिशियंसी कोर्स आते थे, अब 12 आते हैं। तो इसीलिए इस ग्राफ में I seven fourteen seven hundred K को दिखाया है, ताकि वो थर्टीन सेवन हंड्रेड के से उसका मल्टी कोर परफॉर्मेंस और ज़्यादा निकले, क्योंकि उसमें चार इफिशियंसी कोर्स एक्स्ट्रा है। बाकी सारे I nine forty nine hundred K, fourteen six hundred K, fourteen four hundred, fourteen four hundred F and fourteen one hundred में सब में कोर्स और थ्रेड काउंट सेम है आई सेवन को छोड़ के। मतलब इस ग्राफ को छोड़ के अगर आप कोई भी थर्टीन जनरेशन के काउंटर पार्ट को फोर्टीन जनरेशन से कंपेयर करते हो तो ये जो ग्राफ आप ब्लू ब्लू देख रहे हो ना, इतने हाई हाई, वो एकदम चिपकू चिपकू हो जाएंगे जैसे शुरू में। This is the main trick of Intel.
अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है।
सभी ऐसा करते हैं, AMD, Nvidia, Intel तीनों के तीनों RGB। अब अगर आपका सवाल है कि ट्वेल्थ जनरेशन से थर्टीन जनरेशन पे जंप करना चाहिए कि नहीं, या थर्टीन जनरेशन से फोर्टीन्थ जनरेशन पे अपग्रेड करना चाहिए कि नहीं, वर्थ it है कि नहीं, तो पहला केस, अगर आपके पास twelve one hundred F, twelve four hundred F है एंड अगर आप चाहते हो कि मल्टी कोर परफॉर्मेंस एंड अच्छा अपग्रेड मैं करूं, तो आप फोर्टीन जनरेशन के फोर्टीन फोर हंड्रेड एफ तक जा सकते हो या फिर फोर्टीन सिक्स हंड्रेड के तक जा सकते हो। बट मेक श्योर आपका मदरबोर्ड भी उतना ही अच्छा हो, at least B six sixty M motor WiFi हो एम एस आई का, ताकि जब आप अपग्रेड करो तो आपके मदरबोर्ड का वी आर एम फूक ना जाए। एंड अगर आपके पास थर्टींथ जनरेशन का कोई भी प्रोसेसर है जैसे आई फाइव थर्टीन सिक्स हंड्रेड के एंड आप चाहते हो कि फोर्टीन सिक्स हंड्रेड के पे अपग्रेड करूं, कोई मतलब नहीं है। Even I seven thirteen generation से आई सेवन फोर्टीन जनरेशन पे भी अपग्रेड करने का कोई मतलब नहीं है, I nine में भी कोई मतलब नहीं है, उतना ज्यादा कुछ परफॉर्मेंस अपलिफ्टमेंट है नहीं थर्टीन से फोर्टीन जनरेशन में। अब यहाँ पे इंटेल ने कंपेयर कर लिया है सेवेंटी नाइन फिफ्टी एक्स जो फ्लैगशिप प्रोसेसर है AMD की तरफ से I seven fourteen seven hundred K and fourteen nine hundred K के साथ। सेवेंटी नाइन फिफ्टी एक्स जो कि 16 कोर्स एंड 32 थ्रेड्स का प्रोसेसर है, जिसमें कोई इफिशियंसी कोर्स, परफॉर्मेंस कोर्स नहीं है AMD में, आप जानते हो वो इफिशियंसी और परफॉर्मेंस एक ही कोर में डिलीवर करते हैं, उनका ऐसा कहना है।
अच्छा।
वो आई सेवन फोर्टीन सेवन हंड्रेड के को पछाड़ रहा है या उसके नेक टू नेक है एकदम in different two D and three D modelling application. तो इससे क्या बात पता चलती है, AMD का जो एक कोर है, सिंगल कोर, जो कि परफॉर्मेंस कोर भी है, इफिशियंसी कोर भी है, वो इंटेल के परफॉर्मेंस कोर से भी ज्यादा ताकतवर है अगर एक सिंगल कोर को परफॉर्मेंस कोर से कंपेयर किया जाए तो।
अच्छा। ठीक है।
क्योंकि 14700K में 8 परफॉर्मेंस कोर्स हैं एंड 12 इफिशियंसी कोर्स हैं, तो टोटल ऑफ 20 कोर्स, फिर भी 16 कोर्स 32 थ्रेड्स का 7950X उसके बराबर परफॉर्मेंस में आ जा रहा है। एंड इंटेल ने थोड़ी बाजी अपने तरफ रखने के लिए इस ग्राफ में 4900K से इसको कंपेयर कर दिया, पता नहीं क्या सोच के, जबकि 4900K में 24 फिजिकल कोर्स आते हैं। समझ लो आप 8 इफिशियंसी कोर्स ज्यादा है, फिर भी 4900 के ऐसा नहीं है कि भाई 50% ज्यादा परफॉर्मेंस है, मैक्सिमम इन्होंने दिखाया है जो 17% ज्यादा परफॉर्मेंस। सो इससे क्या पता चलता है, AMD का single core performance and single core much more powerful है देन इंटेल काउंटर पार्ट। इसीलिए इंटेल को ज्यादा cores, performance cores and efficiency core का मिक्सचर देना पड़ रहा है एट लेस प्राइस उसको कंपनसेट करने के लिए, जिसके वजह से AMD के प्लेटफॉर्म पे अगर आप जाते हो तो उसमें गेमिंग में एफपीएस आपको ज़्यादा मिलेंगे। सो, अब आपको डिसाइड करना है आप इंटेल के साथ जाना चाहते हो या एएमडी के साथ जाना चाहते हो। इंटेल में आपको multi core performance same price पे थोड़ा ज़्यादा मिलेगा due to extra physical cores and AMD में आपको सिंगल कोर परफॉर्मेंस ज़्यादा मिलेगा, मतलब गेम्स में एफपीएस ज़्यादा मिलेगा एंड इनका three D V cache technology तो है ही गेम्स के एफपीएस को और ज़्यादा पुश करने के लिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट ध्यान से सुनना कि इंटेल अगले जनरेशन में फिफ्टींथ जनरेशन में सॉकेट बदल लेने वाला है, ऐसी खबरें आ रही हैं। Fourteen generation L G A seventeen hundred socket पे लास्ट जनरेशन होने वाला है। इसके बाद आप चाहो तो सेम मदरबोर्ड में अपग्रेड नहीं कर पाओगे सीपीयू को, बट एएमडी ने अभी सिर्फ 7000 सीरीज ही निकाली है एंड एएमडी ने तो प्रॉमिस किया है कि 2026 प्लस तक वो ए एम फाइव सॉकेट को रिटेन करेंगे, बिल्कुल जैसे ए एम फोर सॉकेट को रिटेन किया है। सात साल हो चुके हैं, अभी तक ए एम फोर सॉकेट जिंदा है एंड एएमडी नए नए प्रोसेसर्स निकालते जा रहा है लाइक 5700X 3D। सोचो 2017 या 16 में शायद 1000 सीरीज आई थी एएमडी की ए एम फोर सॉकेट पे ही। अगर उस टाइम पे किसी ने Ryzen 5 1600 खरीदा होगा, आज के डेट पे वो 5700X 5800X तक अपग्रेड कर सकता है अगर उसके पास अच्छा मदरबोर्ड है वीआरएम के साथ। तो, तो ये बात ध्यान रखना कि इंटेल में सॉकेट बदल जाने वाला है 14 जनरेशन के बाद, बट एएमडी में अगर आपने अच्छा मदरबोर्ड ले लिया 7000 सीरीज का डिसेंट B650 motherboard, तो आप अपग्रेड कर पाओगे एटलीस्ट 2026 तक, मतलब दो जनरेशन 8000 सीरीज 9000 सीरीज तक कम से कम। तो अगर आप कोई ऐसा बंदा या बंदी हो कि वो एक ही बार प्रोसेसर लेगा फिर वो 10 साल तक इसी को चलाएगा या 5-6 साल तक एटलीस्ट इसी को चलाने वाला है, तो आप 14 जनरेशन के साथ जा सकते हो। बट आप सीपीयू बदलते रहते हो, नए नए सीपीयू लेते रहते हो एंड आपको अपग्रेड पाथ चाहिए कि मुझे नया मदरबोर्ड ना खरीदना पड़े, बस सीपीयू बायोस अपग्रेड करूं, सीपीयू नया लगाऊं मैं एंड मदरबोर्ड नया ना लेना पड़े, तब आप एएमडी के साथ जा सकते हो। सो इस तरीके से सोचना पड़ेगा आपको लेने से पहले। अब यहाँ पे आपके दिमाग में एक बात आएगी कि इंटेल तो भाई सेम प्राइस पे, सिमिलर प्राइस पे ज्यादा फिजिकल कोर्स वाले प्रोसेसर दे रहा है देन एएमडी। वो इसीलिए दे रहा है ताकि एएमडी के परफॉर्मेंस को उसे मैच करना है। And even I nine fourteen nine hundred K में भी आठ परफॉर्मेंस कोर्स ही हैं, बाकी सारे इफिशियंसी कोर्स हैं 16 के 16। ऐसा इसीलिए है क्योंकि इंटेल कहीं ना कहीं ज्यादा पावर ड्रॉ करता है इन their processor. AMD के प्रोसेसर्स का पावर इफिशियंसी ज्यादा बेटर है देन इंटेल। अब उसमें भी अगर वो परफॉर्मेंस कोर्स और बढ़ा देगा तो पावर ड्रॉ और ज्यादा हो जाएगा। एक तो ऐसे ही 14900 के 14700 के को कूल करना इतना मुश्किल है, इंडियन समर्स में 360 mm के हाई एंड AIOs भी पसीने छूट जाते हैं उनके। तो उसमें अगर इंटेल ने परफॉर्मेंस कोर्स अभी देना शुरू कर दिया, मतलब 24 के 24 परफॉर्मेंस कोर्स या 16 के 16 परफॉर्मेंस कोर्स, तो उनका पावर ड्रॉ और ज्यादा चला जाएगा, फिर उनके सीपीयू स्टेबल भी नहीं रहेंगे। सो अक्टूबर में ये छह प्रोसेसर लॉन्च किए थे इंटेल ने के सीरीज वाले with their F counterparts.
एंड ये उसकी रिस्पेक्टिव प्राइसिंग है एंड ये थर्टीन जनरेशन के प्राइस पे ही आ गए और थर्टीन जनरेशन के प्राइसेस थोड़े कम हो गए। अब आपने जान लिया है के सीरीज प्रोसेसर्स के बारे में, Non-K U series and H X series को जानने में आसानी होगी। अब हम लोग आते हैं इंटेल के अभी वाले CES के तरफ, जो कि जनवरी 8 को हुआ। उसमें इन्होंने 18 प्रोसेसर लॉन्च किए हैं। अब उसमें भी कैटेगरी है। पहले हम लोग Non-K प्रोसेसर के बारे में बात करेंगे जिसको ओवरक्लॉक नहीं कर सकते हम लोग, तो इसीलिए आप देख सकते हो 14900 Non-K 5.8 गीगाहर्ट्ज तक बूस्ट हो रहा है मैक्सिमम, जबकि के वाला जो काउंटर पार्ट था वो 6 गीगाहर्ट्ज पे बूस्ट हो रहा था। इसी तरीके से फ्रीक्वेंसी कम कर दी गई है और आप इनको ओवरक्लॉक करके फ्रीक्वेंसी इनकी बढ़ा नहीं सकते, ये लॉक्ड प्रोसेसर्स हैं। एंड उसी के हिसाब से प्राइसिंग थोड़ी थोड़ी कम कर दी है, थर्टी फोर्टी डॉलर्स। अब उसको आप कन्वर्ट कर सकते हो, देख सकते हो कि कितने प्राइस पे आएगा। ऑब्वियसली जो के वाले वेरिएंट्स हैं उससे दो तीन हजार चार हजार कम ही में आएगा। एंड ध्यान देना इसमें कोई भी F वाला वेरिएंट नहीं है, इसका मतलब सभी में इंटीग्रेटेड यूएचडी ग्राफिक्स आता है, मतलब आपको इसमें graphic card लगाने की जरूरत नहीं है to get the display in the BIOS. अब समझ में आ रहा है जो इतना पीछे मैंने कहानी बताया आपको, अब ये चीजें आपको समझने में इजी रहेंगी। अब यहाँ पे तीन प्रोसेसर्स नए लॉन्च किए हैं, बजट वाले प्रोसेसर्स, जो कि है 14500, 14400 एंड 14100। एंड नीचे छोटा सा इंटेल का 300 सीरीज जो कि बच्चों वाले कंप्यूटर में आता है। आई फाइव 14500 प्रोसेसर है ना, मेरे को बेस्ट प्रोसेसर लगता है वैल्यू फॉर मनी। 13500 भी बेस्ट प्रोसेसर था, क्योंकि ये जो आई फाइव 14500 13500 लॉन्च किया था ना, इसमें सेम उतने ही थ्रेड्स एंड कोर काउंट्स है जितने 14600K में है, थोड़ी फ्रीक्वेंसी कम है बट उसके बहुत ही क्लोज मल्टी कोर परफॉर्मेंस आ जाता है at a very less price. अभी इसकी प्राइस कितनी है I don't know. मैं थर्टीन जनरेशन के बारे में बताता हूँ कि 13600K जब लॉन्च किया था उसकी प्राइस अराउंड 29,000 थी उस टाइम पे, एंड 13500 23,000 23,500 के आसपास मिलता था, मतलब सात हजार रुपए कम एंड उतने ही cores and threads. So in my opinion 14500 is the best value for money processor. Mid range की बात कर रहा हूं मैं। ऑब्वियसली 13500 से आप 14500 पे अपग्रेड नहीं करोगे क्योंकि परफॉर्मेंस जंप उतना है नहीं, बट अगर आप कोई पुराना जनरेशन इस्तेमाल कर रहे थे तो बेस्ट ये है अगर आपके बजट में आता है। एंड अगेन 14400 14100 में कोई डिफरेंस है नहीं 13100 एंड 13400 से, थोड़ा बहुत three four percent five percent maximum का मल्टी कोर में अपलिफ्टमेंट होगा। बट एक बात मैं यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि 14100 लॉन्च होने से 134 डॉलर्स का है, जो कि समझ लो आप 15,000 का आएगा। बट इससे अच्छी बात यह होगी कि बजट वाले लोगों के लिए 12100F जो कि 8000 के आसपास बिक रहा है और 13100F जो कि 10000 के आसपास बिक रहा है, उनकी प्राइसिंग कम हो जाएगी और उनमें भी कोई ज्यादा बड़ा डिफरेंस है नहीं। तो बजट वाले लोगों के लिए वो वाले प्रोसेसर्स मस्त प्राइस पे मिलने स्टार्ट हो जाएंगे, क्योंकि अगेन Intel i3 वाले सेगमेंट में कुछ खास कर नहीं रहा है। सेम वही तीन जनरेशन से चार कोर आठ थ्रेड, चार कोर आठ थ्रेड यही मिल रहे हैं। परफॉर्मेंस जंप भी उतना कुछ खास है नहीं। तो 12100F लेने के अलावा और कुछ मत लेना, 13100F भी मत लेना, उसमें भी कुछ उतनी परफॉर्मेंस जंप नहीं है, बट प्राइस आपको ज्यादा देना पड़ेगा एंड आप परफॉर्मेंस एक्सट्रैक्ट भी नहीं कर पाओगे क्योंकि ये लॉक्ड प्रोसेसर्स हैं, ओवरक्लॉक भी नहीं कर सकते। अब ऐसा इसीलिए हो रहा है क्योंकि AMD के तरफ से भी चार कोर आठ थ्रेड का कोई खास प्रोसेसर आया नहीं है सदियों से, सदियां बीत गई हैं i3 और R3 Ryzen 3 वाले प्रोसेसर्स में, बजट वालों के लिए कुछ है ही नहीं। जब तक AMD कोई कंपटीशन नहीं देगा Ryzen 3 वाले सेगमेंट में, Intel भी कुछ आगे नहीं बढ़ेगा। मुझे लगा था 14 जनरेशन में कम से कम Intel 6 कोर देना स्टार्ट कर दे i3 में, चार परफॉर्मेंस कोर्स और दो एफिशिएंसी कोर्स बढ़ा दे कम से कम बजट वाले लोगों के लिए, लेकिन नहीं, कंपटीशन नहीं है तो कुछ नहीं।
बुरा लगता है भाई, आप लोग भी जानते हो।
अब नेक्स्ट इन्हीं लॉक्ड वाले प्रोसेसर्स के F वेरिएंट्स काउंटर पार्ट्स भी लॉन्च किए, जिनकी प्राइसिंग और कम रहेगी क्योंकि इसमें इंटीग्रेटेड iGPU नहीं है। बाकी सारी चीजें सेम है, 14900F, 14700F, 14400F and 14100F। Last में मैं एक चार्ट भी आपको बना के दिखा दूंगा, के वाले प्रोसेसर्स वर्सेस Non-K वाले प्रोसेसर्स वर्सेस F वाले प्रोसेसर्स, इनके बीच में प्राइसिंग का कितना डिफरेंस है। एंड ध्यान रखना कि ये जो के और Non-K वाले प्रोसेसर्स हैं इनमें ज्यादा परफॉर्मेंस का आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा नहीं। फॉर एग्जांपल 14900K को अगर 14900 से कंपेयर करें हम लोग तो ज्यादा से ज्यादा 5% का परफॉर्मेंस डाउनग्रेड आपको देखने को मिलेगा। I don't know इतने सारे वेरिएंट्स निकालते ही क्यों है Intel वाले, एक तो कंफ्यूजिंग है ही मुझे आपको समझाना, ऊपर से और लॉन्च कर करके सेम वेरिएंट्स के अलग अलग F के के F और ज्यादा मुश्किल कर देते हैं, मतलब क्राउडेड कर देते हैं मार्केट कि बंदा AMD के तरफ देखे ही ना।
ये भगवान क्या जुल्म है।
अब ऑब्वियसली जो 14900 ले सकता है वो 30-40 डॉलर एक्स्ट्रा दे के 14900K क्यों नहीं लेगा। हाँ ये बात तो सही है कि अब ये प्रोसेसर्स इतने out of the box overclocked आते हैं ना कि इनको ओवरक्लॉक करने की और जरूरत है नहीं, और ओवरक्लॉक करने से उतना परफॉर्मेंस एक्सट्रैक्ट भी नहीं होगा, उल्टा हीट ज्यादा जनरेट होगा Intel के केस में, इसलिए शायद ये वाले काउंटर पार्ट्स निकाले हैं। के वेरिएंट मुझे तो लगता है इसलिए निकालते हैं ना कि AMD को टक्कर देनी होती है, उसको पीछे हराना होता है ना, इसीलिए। Again marketing strategy. Again Intel as a brand तो हमेशा बताएगा ही नेक्स्ट लेवल परफॉर्मेंस है, ये कर दिया हम लोगों ने, इतना परसेंट परफॉर्मेंस जंप है। मेन ग्राफ्स पे ध्यान देने का और खुद से रिसर्च करने का, वो भी कैसे करना है रिसर्च, अगर आप चाहते हो वीडियो कमेंट डाउन। अगेन इन्होंने 13 जनरेशन एंड AMD counter part के साथ कंपेयर किया है। अब ध्यान देना यहाँ पे ये कौन से प्रोसेसर्स यूज कर रहे हैं कंपेयर करने के लिए। पहले इन्होंने ओवरक्लॉकेबल के सीरीज वाले प्रोसेसर्स अक्टूबर में लॉन्च किए थे, तो उसको 7950X एंड उनके 3D version के साथ कंपेयर किया था। अब ये Non-K वाले वेरिएंट हैं तो इनको AMD के नॉन एक्स वाले वेरिएंट के साथ कंपेयर किया है, Ryzen 9 7900।
के साथ। सो एवरीडे प्रोडक्टिविटी में ऑब्वियसली 13 जनरेशन 14 जनरेशन ज़्यादा ही परफॉर्म करेगा क्योंकि उसमें फिजिकल कोर्स ज़्यादा है एंड प्रोडक्टिविटी में मल्टी थ्रेडेड परफॉर्मेंस ज़्यादा मैटर करती है। तो यहाँ पे AMD हार जाएगा, फिर भी एकदम ज़्यादा नीचे नहीं गिरा है। एंड मैं आपको बता दूं कि एंड एंड मैं आपको याद दिला दूं कि 7900 एक तो अंडर क्लॉक्ड है एंड इसमें सिर्फ 12 कोर्स आते हैं, 24 थ्रेड, एंड इसको इंटेल ने 20 कोर के 14700 के साथ कंपेयर किया है एंड 24 कोर के 14900 के साथ कंपेयर किया है। फिर भी AMD एकदम पीछे नीचे नहीं गिर जाता है। एंड अगेन इससे यही पता चलता है, मैंने पहले ही भी बताया कि AMD का सिंगल कोर परफॉर्मेंस ज़्यादा है देन इंटेल, उसी के कारण इंटेल को ज़्यादा कोर्स देने पड़ते हैं at the same price to be better in multi core performance. And फिर आप सोचोगे कि इंटेल ज़्यादा बेटर है देन AMD, तो इंटेल ही लेना चाहिए सेम प्राइस पे जब इंटेल ज़्यादा कोर्स ऑफर कर रहा है तो। बट लेकिन फिर आपको वो चीज़ सोचनी पड़ेगी कि इंटेल अपना चिपसेट चेंज कर लेगा, AMD नहीं करेगा। तो ये सब चीज़ें हैं, कोई क्लियर कट आंसर है नहीं कि सिर्फ इंटेल के साथ जाओ सिर्फ AMD के साथ जाओ, आपको पूरा दिमाग में सोचना पड़ेगा इस तरीके से। इसीलिए मैं इतनी लंबी कहानी बता रहा हूँ। कहने को मैं सीधे सीधे कह सकता था कि भाई ये ले लो ये बेस्ट है, ये ले लो ये बेस्ट, नहीं, हर एक आदमी के लिए अलग अलग केसेस हो सकते हैं। सेम बात है कंटेंट क्रिएशन वाले फील्ड में भी, इंटेल आगे निकल ही जाएगा, AMD पीछे रह जाएगा in multi core performance. Now यहाँ पे इंटेल ने 13900 के साथ 14900 को कंपेयर किया है, 5 टू 6 परसेंट का मैक्सिमम परफॉर्मेंस जंप है। तो मैंने आपको पहले ही बताया कि 13 जनरेशन से 14 जनरेशन पे जाने का कोई मतलब बनता है नहीं। इसीलिए अगर आपको मेरी बातें समझ में आ रही हैं तो कंसिडर सब्सक्राइबिंग यार, सब्सक्राइब कर सकते हो आप, एक सब्सक्राइब से बहुत मोटिवेशन मिलता है सच में। एंड अगेन अगर आपको जानना है कि नैनो रिव्यू पे कैसे देखते हैं चीज़ों को, कंपेयर कैसे करते हैं, एंड इवन यूट्यूब पे भी कैसे देखोगे उस पर वीडियो चाहिए, कमेंट डाउन, मैं हूं ना यहाँ पे। अब बात कर लेते हैं इंटेल के मोबाइल प्रोसेसर्स के बारे में जो कि लैपटॉप्स के अंदर आते हैं। अब इसमें मैं इतना डिटेल में जाने वाला हूं नहीं, क्योंकि आपको भी पता है और मुझे भी पता है कि जो मोबाइल प्रोसेसर्स लैपटॉप्स में आते हैं उसको आप ऐसे उठा के लगा नहीं सकते जैसे डेस्कटॉप में लगा सकते हो, वो इनबिल्ट पहले से ही आएंगे एंड जो प्राइस रहेगी लैपटॉप की वही आपको लेनी पड़ेगी। तो फटाक से खत्म करते हैं, वीडियो बहुत लंबा हो गया, अभी तक का सबसे लंबा वीडियो है। सो इसमें इंटेल ने HX series and U series के प्रोसेसर्स लॉन्च किए हैं। HX सीरीज वाले एकदम खतरनाक बीस्ट लेवल प्रोसेसर्स लैपटॉप्स के लिए, एंड U series मैंने पहले ही बताया लो पावर्ड लैपटॉप के लिए, थिन एंड लाइट कैटेगरी में जो होते हैं जिसमें बैटरी लाइफ ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। एंड इसमें एक बहुत ही मजेदार चीज, नई चीज थंडरबोल्ट 5 इंट्रोड्यूस किया। बाकी वाईफाई 5, ब्लूटूथ 5.4, नेक्स्ट जेन वाईफाई 7 भी इंट्रोड्यूस हो गया। एंड मेनली थंडरबोल्ट 5 के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो अप टू 240 वॉट पावर ड्रॉ हो सकती है। थंडरबोल्ट 5 क्या है? यूएसबी टाइप सी जैसा ही है। बहुत सारे लैपटॉप आपने देखा होगा कि बहुत सारे चार्जर जो होते हैं मोबाइल के, अब तो सौ सौ, डेढ़ डेढ़ सौ, दो दो सौ वॉट के चार्जर आने लगे हैं मोबाइल के, उसी से आप लैपटॉप्स को भी चार्ज कर सकते हो। बट वो थंडरबोल्ट 4 वाले थे, अब थंडरबोल्ट 5 आने से आप हाई एंड लैपटॉप्स को भी यूएसबी टाइप सी से चार्ज कर पाओगे। 240 वॉट तक पावर इंक्रीज हो गई है। एंड डिस्प्ले पोर्ट जो हमारा होता है 2.1 वर्जन वाला, उससे 50% ज्यादा बैंडविड्थ है। एंड थंडरबोल्ट 4 जो था हमारा, उससे 3 टाइम्स ज्यादा बैंडविड्थ है, 120 Gbps। Thunderbolt 4 में 40 Gbps थी। मतलब एक केबल से आपके सारे काम हो जाएंगे। हाई स्पीड डाटा ट्रांसफर भी, डिस्प्ले भी उसी से आ जाएगा, चार्ज भी उसी से हो जाएगा, हाई एंड लैपटॉप्स भी। ये सबसे मजेदार चीज है एंड ये फ्यूचर की टेक्नोलॉजी होने वाली है, बहुत ही मस्त। बाकी इन्होंने मोबाइल प्रोसेसर्स का फिर फीचर्स बताना शुरू कर दिया, जिसमें आप और मैं कोई भी इंटरेस्टेड नहीं है। अब मेन बात आ जाते हैं जो सबसे हाई एंड 14900 HX launch किया एंड इसमें कोई के F है नहीं, तो ये ओवरक्लॉक भी हो सकते हैं एंड इसमें इंटीग्रेटेड जीपीयू भी आता है। अब समझ में आ रहा है ना सबस्क्रिप्ट कैसे लिखे जाते हैं इंटेल के प्रोसेसर्स में। सेम वही चीज है 14900 HX, 14700 HX, 14650 HX with 24 cores, 20 cores, 16 cores and so on. बस ये लैपटॉप्स के लिए बने हैं। इनकी boost clock and base clock थोड़ी कम होगी क्योंकि लैपटॉप में छोटी जगह होती है हीट निकालने के लिए एंड that's why इनकी टीडीपी भी कम होती है। इसलिए आप कभी भी 14900K एंड 14900HX को कंपेयर नहीं कर सकते क्योंकि डेस्कटॉप वाले ज़्यादा पावरफुल होते हैं, ज़्यादा टीडीपी, ज़्यादा पावर कंज्यूम करते हैं क्योंकि डेस्कटॉप में जगह होती है इतने बड़े कैबिनेट में, लैपटॉप में उतनी जगह नहीं होती, इसलिए टीडीपी कम करना पड़ता है, फ्रीक्वेंसी कम करना पड़ता है, बट कोर सेम है इसमें। बट 14900K से कम परफॉर्मेंस देगा ये। बेस पावर आप देख सकते हो only 55 watt and maximum power draw 157 watt सभी के। एंड 14900K का मैक्सिमम पावर what देखें तो इसका डबल से भी ज्यादा वो कंज्यूम करता है 100% लोड पे, मतलब 300 वॉट से भी ज्यादा। एंड ऑब्वियसली इसकी प्राइस नहीं बताएंगे क्योंकि ये इंटीग्रेट होके लैपटॉप के अंदर आने वाले हैं। लैपटॉप की जितनी प्राइस होगी, जिस कॉन्फ़िगरेशन के साथ आएगा वही आपको प्राइस पे करना पड़ेगा। यहाँ पे मेरा थोड़ा काम आसान हो गया, नहीं तो प्राइसिंग भी बतानी पड़ती, फिर कैलकुलेट करके भी दिखाना पड़ता, वीडियो और लंबा हो जाता।
समझ रहे हो?
एंड फिर तीन you series के भी प्रोसेसर्स हैं।
अरे बस कर भाई।
एक तो नेमिंग स्कीम चेंज कर दिया इंटेल ने, मेरे को पढ़ने में दिक्कत होती है। Intel core 7 processor 150U, 120U and 100U। अब इसमें हर एक में दो परफॉर्मेंस कोर्स हैं और इफिशिएंसी कोर्स 8, 8 और 4 रिस्पेक्टिवली। एंड जो सबसे बेस्ट वाला है उसका base frequency and boost frequency सबसे ज्यादा है, बाकी फिर धीरे धीरे फ्रीक्वेंसी कम हो गई। एंड एज you know ये you series के हैं तो पावर ड्रॉ कम होने वाला है। 15 वॉट बेस पावर है आइडल पे एंड 55 वॉट मैक्सिमम बूस्ट पावर है। अब यहाँ पे 14900HX को 7945HX के साथ कंपेयर किया गया है। 7945HX 16 कोर 32 थ्रेड का प्रोसेसर है और 14900HX 24 कोर 32 थ्रेड का प्रोसेसर है, जिसमें 8 परफॉर्मेंस कोर्स हैं और 16 इफिशिएंसी कोर्स हैं। एंड 1080p high settings पे अगेन बेंचमार्क किया गया है गेमिंग परफॉर्मेंस का बॉटल नेकिंग सिनेरियो में। सो आप देख सकते हो 14900HX बेटर है than AMD counterpart in different games, most of the games, and कुछ कुछ गेम्स में तो अप टू 25% 30% तक फास्टर है। एंड नेक्स्ट ग्राफ में 14900HX, 7945HX 3D जो कि AMD का ही लैपटॉप सीरीज का 3D वाला प्रोसेसर है, एंड 7945HX को कंपेयर किया है। सो यहाँ पे भी आप देख सकते हो Intel क्लियरली विन कर रहा है थोड़े से ही मार्जिन से। अब इन ग्राफ्स पे एकदम अंधभक्त बन के विश्वास मत कर लेना,
इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई?
इन लैपटॉप्स के डेडिकेटेड रिव्यूज देख लेना, कंपैरिजन देख लेना दोनों प्रोसेसर्स के, एंड then decide करना अगर लेना होगा तो। वैसे मैं यहाँ पे एक स्क्रीनशॉट लगा देता हूँ दोनों के single core and multi core performance difference का फ्रॉम नैनो रिव्यू। अगेन उसी तरीके से इन फ्रेम कंसिस्टेंसी भी दिखाया गया है। मैं तो बिल्कुल विश्वास नहीं करता इस टाइप के ग्राफ पे, इसलिए मैं इसके बारे में ज़्यादा बात भी नहीं करूंगा। फिर इन्होंने बात किया कि एआई में, कंटेंट क्रिएशन में एंड अनरियल इंजन 5 जो गेम इंजन है जिसपे गेम्स बनते हैं, इसमें ये अप टू 1.5 टाइम्स ज़्यादा परफॉर्मेंस देता है। अब ऐसे तो सब ब्रांड अच्छा अच्छा बोलते हैं, लेकिन जब मेन एम्बार्गो लिफ्ट ऑफ होता है तभी असली बात पता चलती है। All round performance, gaming and productivity and content creation को मिला दिया जाए तो भी Intel का 14900HX आगे है 7945HX से इन डिफरेंट एप्लीकेशन। अगर इन सभी ग्राफ का एवरेज लगाएं तो ऑन एन एवरेज 15% ज़्यादा फास्टर होना चाहिए। बट अगेन यहाँ पे सिर्फ हाई एंड प्रोसेसर्स की कंपैरिजन दिखाई गई है। 14700, 14650 एंड 14400 इन सब का कंपैरिजन नहीं है। तो आप नैनो रिव्यू पे बोलोगे वीडियो बनाना तो जरूर बता देना, मैं बना दूंगा। एंड अगेन जिन लैपटॉप्स में ये आएंगे उनके फीचर्स, जिसमें Thunderbolt 5 and WiFi 7 latest and greatest सबसे बेस्ट फीचर होने वाला है। यहाँ पे इन्होंने H सीरीज के भी प्रोसेसर के बारे में बताया है थोड़ा सा, उसके बारे में उतनी इंफॉर्मेशन थी नहीं, इसीलिए मैंने यहाँ पे इंक्लूड नहीं किया। एंड 60 से भी ज्यादा लैपटॉप्स लॉन्च होंगे from different partners, Asus, Gigabyte, Acer, इन सब के तरफ से। एंड यहाँ पे भी वही मार्केटिंग वाला फंडा, 5.8 गीगाहर्ट्ज, 17% better gaming performance, 51% faster in multi threaded workflow. So ये था पूरा लिखा जोखा 14 जनरेशन का लॉन्च से लेके अभी तक के सारे लॉन्चेस तक इन CES 2024। Next video thermal paste के रिगार्डिंग होने वाली है कि क्या आपको एकदम महंगा हाई एंड वाला थर्मल पेस्ट यूज करना चाहिए कि नहीं, किस केस में यूज करना चाहिए। एंड उसके बाद हम लोग बात करेंगे जो मैं पिछले दो वीडियो से बोलते आ रहा हूँ कि AMD हमेशा क्यों पीछे रह जाता है एनवीडिया से, भले ही AMD ज़्यादा VRAM ज़्यादा रॉ परफॉर्मेंस दे रहा हो कम प्राइस पे, फिर भी एनवीडिया के तरफ सब क्यों भागते हैं AMD को छोड़ के, इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। वीडियो पसंद आया, प्रेजेंटेशन पसंद आया, कुछ नया जानने को मिला, I know आधे घंटे की वीडियो है लेकिन वर्थ it है अगर आप यहाँ तक देख रहे हो तो। वीडियो को लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना। ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए किसी और टॉपिक पे भी वीडियो चाहिए तो कमेंट्स में कमेंट कर देना। एंड पीसी बिल्डिंग स्टोर बहुत ही जल्दी खुलने वाला है, उसके लिए स्टे ट्यून्ड। एंड जाते जाते गेमिंग चैनल को भी जरूर चेकआउट कर लेना, जहाँ पे हम लोग ऐसे ही कैजुअल सा गेमिंग करते हैं। एंड मैं सोच रहा हूँ कि लाइव स्ट्रीम पे भी आए ताकि थोड़ा लाइव डिस्कशन भी हो जाए पीसी टेक इंडस्ट्री के रिगार्डिंग। बाकी मिलते हैं ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, सायोनारा।